किडनी में इन्फेक्शन लगने के बाद या किडनी फेल हो जाने के बाद या कोई dialysis पेशेंट्स हैं तो उसके खाने पीने पे बहुत सारी बंदिशें लग जाती हैं या उसकी डाइट बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हो जाती है और वो अच्छा खाना नहीं खा पाता है, जिसकी वजह से दिन पे दिन उसका वेट लॉस होता चला जाता है और खाने पीने से एक किडनी रोगी की जो इच्छा होती है वो धीरे धीरे कम होने लग जाती है। मन तो बहुत होता है खाने का, बट वो क्या खाए उसको समझ में नहीं आता है। तो आज मैं आपको बताऊंगा ऐसी कुछ सब्जियां जो आप खाना चाहेंगे और हर व्यक्ति को उसको खाने का दिल करता है, चाहे कोई बच्चा हो, चाहे बूढ़ा हो, चाहे महिला हो, चाहे कोई बीमार व्यक्ति क्यों ना हो, चाहे किडनी रोगी ही क्यों ना हो, उसका भी मन इन सब्जियों को खाने का बहुत करता है। तो आज मैं आपको इन सब सब्जियों के बारे में डिटेल से बताऊंगा और आप इन सब सब्जियों को अच्छे से बना करके खा पाएंगे और अपने मन की तृप्ति कर पाएंगे। लेकिन आपको सही से पता होना चाहिए कि आप कैसे कोई भी चीज़ खाएं जो कि आपकी बॉडी में जाके आपको नुकसान ना करे। तो आज मैं आपको बताऊंगा डिटेल से। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फ्रेंड्स, आप लोग वीडियो देखते हैं और आप लोग वीडियो पे सपोर्ट नहीं करते हैं, तो प्लीज़ सपोर्ट ज़रूर करिए। मेरा हाथ जोड़ के आप सबसे निवेदन है फ्रेंड्स, मैं भी आप लोगों की तरह ही हूँ। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें और कोई भी परेशानी है, कुछ भी आप सुझाव देना चाहते हैं तो आप कमेंट ज़रूर करें। हम बात करेंगे mushroom की। तो फ्रेंड, mushroom जो होता है वो गर्मियों में भी मिलता है और सर्दियों में भी मार्केट में अवेलेबल रहता है। और ये एक ऐसी सब्जी है जिसको खाने का मन हर एक व्यक्ति का करता है, क्योंकि ये बनती ही इतनी टेस्टी है और इसको खाने का मन सबका होता है। और आप जब इसको अच्छे से बनाते हैं तो इसका स्वाद और भी ज़्यादा निखर जाता है। साथ में ही mushroom के अंदर बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं, खनिजों से भरपूर होता है mushroom. mushroom किडनी रोगी के लिए एक तरीके से सुपर फूड हो सकता है कहे तो, क्योंकि इसमें इतने सारे खनिज तत्व और इतने सारे विटामिन्स, protein, मिनरल्स पाए जाते हैं कि एक किडनी रोगी के लिए 50 से 100 ग्राम mushroom बहुत होंगे पर डे के हिसाब से। तो आज हम जानेंगे कि एक कप mushroom यानी कि 70 से 100 ग्राम के mushroom में क्या-क्या पोषक तत्व पाए जाते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कैलोरी की। तो 100 ग्राम mushroom में आपको 21 से 25 ग्राम कैलोरी मिलती है। उसके बाद हम बात करेंगे protein की।
फ्रेंड, mushroom में एक एवरेज क्वांटिटी में ही protein पाया जाता है। जो mushroom में protein होता है वो आपका 3 ग्राम के आसपास होता है। जब आप 70 से 100 ग्राम mushroom का सेवन करते हैं तो आपको उससे 3 ग्राम के आसपास protein मिलता है। इसलिए अगर किडनी रोगी कोई भी हो, चाहे उसका dialysis होता हो या और दवाइयाँ खाता हो या उसके यूरिन में से बहुत अधिक protein आता हो, तो आप mushroom खा सकते हैं 70 से 100 ग्राम के आसपास, क्योंकि इसमें protein एक सीमित मात्रा में होता है, एक सही लिमिटेड मात्रा में होता है।
अब बात कर लेते हैं कार्बोहाइड्रेट की। तो mushroom में तीन से लेकर के साढ़े तीन ग्राम तक कार्बोहाइड्रेट्स पाए जाते हैं। अब बात कर लेते हैं किडनी रोगियों के लिए जो जहर है वो है पोटेशियम। तो फ्रेंड, mushroom में पोटेशियम भी होता है और mushroom में जो पोटेशियम की मात्रा होती है वो साढ़े तीन सौ से तीन सौ पिचासी मिलीग्राम पर सेवेंटी टू हंड्रेड ग्राम होती है, क्योंकि हम सत्तर से हंड्रेड ग्राम की बात कर रहे हैं, यानी एक कप mushroom की बात कर रहे हैं। तो अभी आप टेंशन में आ गए होंगे कि mushroom में तो यार पोटेशियम भी होता है, तो सर क्यों बता रहे हैं। तो देखिए, जिस भी पेशेंट को यूरिन आ रहा है वो mushroom आराम से खा सकता है, क्योंकि पोटेशियम फास्फोरस जो होता है वो आपकी यूरिन से ही बाहर जाता है, साथ में protein भी आपकी यूरिन से बाहर जा रहा होता है, तो आप आसानी से mushroom खा सकते हैं। और जो जिनको यूरिन बिल्कुल नहीं आता है उन पेशेंट के लिए यह है कि वो एक लिमिट में mushroom खाए, जैसे कि सत्तर ग्राम mushroom बहुत है उनके लिए। इतना mushroom अगर वो खा लेते हैं तो कोई उनको प्रॉब्लम नहीं होगी। mushroom में विटामिन सी भी पाया जाता है। mushroom में जो विटामिन सी की मात्रा होती है वो दो मिलीग्राम के आसपास होती है, इसलिए mushroom आपके रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाता है। साथ में mushroom में विटामिन डी भी पाया जाता है। कैल्शियम, mushroom में जो विटामिन डी की मात्रा होती है वो ज़ीरो पॉइंट टू मिलीग्राम के आसपास होती है। mushroom में सोडियम भी पाया जाता है, तो mushroom में जो सोडियम की मात्रा होती है वो 4.8 मिलीग्राम होती है। mushroom में कॉपर भी पाया जाता है, mushroom में जिंक भी पाया जाता है। mushroom में सारे के सारे खनिज तत्व पाए जाते हैं जो आपकी किडनी के लिए, आपकी बॉडी के लिए बेहद ज़रूरी होते हैं। इसलिए मैं चाहता हूं कि किडनी रोगी mushroom खाए। अब mushroom खाने के लिए उसको करना क्या है कि mushroom आपको सत्तर से हंड्रेड ग्राम के आसपास खाने हैं। जिसको यूरिन आता है वो हंड्रेड ग्राम mushroom जैसे कि मटर के साथ या आलू के साथ बना के खा सकता है। और जिसको यूरिन बिल्कुल नहीं आता है वो क्या करे कि mushroom को बनाए, कितना पचास ग्राम के आसपास mushroom बना ले, उसमें मटर का प्रयोग कर ले, हरी वाली जो आता है, साथ में थोड़े से आलू पानी में भिगो करके डाल दे, छील करके छोटे-छोटे पीस काट करके, और उसकी अच्छी सी सालन बना करके चपाती के साथ खाए, तो आपको स्वाद भी मिलेगा और साथ में सारे के सारे पोषक तत्व आपकी शरीर में जाएंगे। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और हमारे को सपोर्ट करिए। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को समाप्त करते हैं। धन्यवाद।